हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ बिना प्याज के आलू मटर की सब्ज़ी कैसे बनाए, वो भी टेस्टी। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले इसका टेस्टी सा मसाला बना लेते हैं। उसके लिए मैंने लहसुन लिया है और लाल मिर्च हो आपके पास फ्रेश, आप वो ले लीजिएगा। मैं यहाँ पर ओखल मूसली में क्रश कर रही हूँ क्योंकि थोड़े दरदरे से बाइट आए। आप इसे मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हो। लहसुन और लाल मिर्च का मैंने पेस्ट बना लिया है। लाल मिर्च ना हो तो आप हरी मिर्च भी ले सकते हो। अंकुरित हरे मटर लिए हैं, अगर आपके पास अंकुरित ना हो तो सिंपल वाली मटर भी ले सकते हो आप। अगर आपके पास बड़ी साइज़ के आलू है तो आपको छील कर छोटी छोटी साइज़ में कट करना है और मेरे जैसे ऐसे छोटी छोटी साइज़ के आलू है आपके पास तो अब मैं इन्हें क्या है डायरेक्ट ही बॉईल कर लूँगी क्योंकि मेरे पास ये छोटी साइज़ की क्वांटिटी में ज़्यादा है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर हाफ चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ और गैस ऑन करके इन्हें बॉईल कर लेंगे। एक साइड में अपने आलू बॉईल हो रहे हैं तो दूसरी साइड वापस से गैस ऑन करेंगे। एक बर्तन लेंगे और इसमें ऑयल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें राई और जीरा का तड़का लगाएंगे। राई जैसे टिंडे की सब्ज़ी में, आलू की सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और प्याज वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। जो अपन ने ये लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट बनाया है वो इसमें डालेंगे और हल्का सा इन्हें फ्राई करेंगे। ये देखिए कितनी जल्दी फ्राई हो चुके हैं। टमाटर मैंने यहाँ पर छोटी छोटी साइज़ में पहले कट कर लिए हैं, वो इसमें ऐड करेंगे। टमाटर ना हो आप इसकी जगह दही भी ऐड कर सकते हो। और अब इसमें थोड़े से और मसाले ऐड करेंगे। रेड चिली पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच टर्मरिक पाउडर। लाल मिर्च पाउडर मेरा बिल्कुल भी यहाँ पर स्पाइसी नहीं है, इसी वजह से मैंने लाल मिर्च पेस्ट भी ऐड किया है और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी। और मटर ऐड करेंगे इसमें और मटर इन सारे मसाले को मिक्स करके पका लेंगे। अगर रेड चिली पाउडर आपकी स्पाइसी हो तो आपको कम क्वांटिटी में ऐड करना है। अब जो मैंने आपको स्टेप बताई है उससे देखिए एक साथ ही दोनों काम हो जाएंगे। उधर आलू बॉईल हो जाएंगे, इधर मसाला तैयार हो जाएगा, तो टाइम की बचत भी हो जाएगी। और ये देखिए अपना मसाला पककर तैयार हो चुका है। मुंह में पानी आ गया ना, देखते हैं मेरे मुंह में भी पानी आ गया है। इतना टेस्टी मसाला बना है इसका। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और पानी में भी उबाल आने देंगे। इधर अपने आलू बॉईल हो चुके हैं। अब गैस बंद करके इन्हें ठंडा कर लेंगे। मसाला भी पककर तैयार हो चुका है। इसमें थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे क्योंकि अपन ने आलू बॉईल किए हैं तब भी नमक ऐड किया है। और थोड़ा सा ऊपर से भी लहसुन ऐड करेंगे। लहसुन फ्लेवर की ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्ट लगेगी, आप अंगुलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। और ये आलू जो अपन ने ठंडे किए हैं उनका छिलका उतार कर थोड़े से मैश कर लेंगे, थोड़े से ऐसे रखेंगे क्योंकि ये छोटे साइज़ के हैं।
पहले ही आलू तो इन्हें कट करने की इनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये सारे मसाले में ऐड करेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स हो जाए और गर्म हो जाए, इतनी सी देर ही गैस को ऑन रखेंगे। अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। मिक्स हो चुके हैं, एक बार इनमें उबाल आ चुका है। ये लीजिए टेस्टी सी आलू मटर की सब्ज़ी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।